नमस्ते मैम, कैसे हैं आप?
बढ़िया।
Indian air force officer turned director. तो ये कैसे मतलब मैं समझ नहीं पा रहा था कि एक आईएएफ ऑफिसर कैसे बॉलीवुड में डायरेक्टर बनने का क्या जर्नी है? मतलब आपका कोई बैकग्राउंड नहीं है फ़िल्म मेकिंग में, बॉलीवुड में कोई कॉन्टैक्ट्स नहीं है और आपने काजी जैसी इतनी बढ़िया मतलब मूवी बनाई है जो मैं कहूँगा कि निन्यानवे परसेंट जो बॉलीवुड मूवीज़ बन रही हैं उनसे बेहतर है वो।
Thank you.
आ, ये बहुत ही सरप्राइजिंग था कि मतलब हम उस पर बात करेंगे कि क्यों वो मूवी एक मेन स्ट्रीम थिएटर्स में या ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पे नहीं है। और मुझे वो ओपन थिएटर जो प्लेटफॉर्म है वहाँ पे मैंने देखा वो। वहाँ पे एक और अच्छी मूवी है अंडमान। तो ये मतलब क्या जर्नी है? मतलब मैं क्या मतलब सुपी <laughs> क्या ट्रांजिशन है ये? मतलब आप समझाइए थोड़ा कि आईएफ ऑफिसर से ये क्या मतलब कौन का वो मीम है ना कौन सी लाइन में आ गया <laughs> तो।
सो मेरा इंटेंशन कभी बॉलीवुड में घुसने का नहीं था, मूवी बनाने का था। वो मैंने हिंदी में इसलिए किया, सोचा कि मेरे यहाँ के लोग हमारी स्टोरी पूरी पूरे इंडिया में जाए, पूरे देश में जाए, हर कोई देखना चाहे। जब मैं मूवी बना रही थी तब माहौल कुछ और था, जब तक मूवी ख़त्म हुआ माहौल बदल गया इन टर्म्स ऑफ कौन खरीद रहा है कौन नहीं खरीद रहा है।
अच्छा। अच्छा।
um, हमेशा पता था कि ये थिएटर वाली मूवी नहीं है, क्योंकि मैक्सिमम कास्ट और क्रू ये अननोन है।
हम्म। हम्म।
और जो आप पूछ रहे थे कि ट्रांजिशन कैसे हुआ, मैं हमेशा से कहानियाँ लिखती थी, पोएट्री लिखती थी और स्टोरीज़। आई थिंक फ़ौज में रहने का, फ़ौज में मैंने जब काम किया, उन्होंने जो मेरे को सिखाया, एक होता ना दैट थिंग दैट आप कुछ कर सकते हो, बड़ा सोचो, हमेशा छोटा सोच के कोई फ़ायदा नहीं है, बड़ा सोचो।
हम्म।
तो मैंने मेरी कहानियाँ जब सेलेक्ट होने लग गई तो मुझे लगा कि कोई और इसको ना बोले, मैं ही अपना कहानी बताऊँ। तो मैंने उसको सोचा कि मैं बनाती हूँ।
हम्म।
तो जब एक बार सोच लिया कि करते हैं, मेरे हस्बैंड का पूरा सपोर्ट था, तो फिर वो air force में ही है।
हस्बैंड भी air force में है। हम्म।
तो मैं तो मजाक में ऐसे मेंशन किया था उनको कि मैं क्यों नहीं बना लेती, तो उन्होंने बोला हाँ बनाओ। तो जब ये वाला हो गया तो ग्रैब द अपॉर्चुनिटी. और ये मेरे को मेरे बेटे से मिला कि he was a surprise for, not surprise for us, he was a, भगवान से बहुत बहुत मांगा हमने कि थ्री इयर्स तक we kept trying for having a baby and he finally came.
हम्म। हम्म।
तो मुझे लगा अब मैं कुछ भी हासिल कर सकती हूँ दुनिया में।
हम्म।
दैट अनशेकेबल बिलीफ था एक। तो उसके साथ साथ ये हुआ I was about to leave service या कंटिन्यू इन सर्विस तो वो एक टाइम पीरियड आया था डिसाइड करने का। ये साथ साथ ये भी आया कि हम बना लेते मूवी एक बार थॉट आ गया, फिर उसको बहुत ही प्रैक्टिकली जाना होता है। किसी भी टास्क बड़े टास्क को टोटलिटी में नहीं देखना है। आप उसको छोटा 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 टास्क में तोड़ दो देन आसान हो जाता है।
हम्म।
अपने आप को सिखाना, लोगों के लोगों के जर्नी से सीखना, क्योंकि मैं खुद किसी सेट में नहीं गई थी तो मैंने बहुत सारे फ़िल्म मेकर से बात किया, मैंने उनके साथ टाइम स्पेंड किया।
हम्म।
उनके क्या प्रॉब्लम्स थे वो मैंने लिख मैंने अपनाया, मैंने सोचा कि मैं इसके, इसको कैसे कॉम्बैट करूँगी। एंड अदर देन दैट मेरे पूरे जर्नी में जो भी लोग मेरे साथ जुड़े, बहुत ही सपोर्टिव थे। चाहे वो मेरे डीओपी थे, उनको पता था कि मुझे सिनेमैटिक लैंग्वेज में बोलना नहीं आता कि सॉरी डायरेक्टर ऑफ़ फोटोग्राफी जो सिनेमाटोग्राफर होते हैं।
डीओपी क्या होता है? अच्छा अच्छा।
मुझे नहीं पता कौन सा लेंस क्या है। मैं बस बोलती थी कि मेरा कैरेक्टर ये फील कर रहा है।
हम्म।
वो मेरे साथ हर लोकेशन पे आए थे कि यहाँ पे मुझे ये दिखाना मुझे इस एंगल से दिखाना मुझे यहाँ डर दिखाना मुझे थोड़ा सा shake I want my camera to breathe. अब मैं किसी और को बोलूँगी वो शायद ये नहीं समझ पाए, पर उनको एकदम से समझ में आ गया।
हम्म। हम्म।
द फैक्ट दैट उन्होंने मेरे पे कॉन्फिडेंस दिखाया, मुझे कॉन्फिडेंस आया। It was more like externally मेरे में बाहर से आया, मेरे को बिकॉज़ वर्दी भी था मेरा उस टाइम पे, तो इस वजह से मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ता गया।
हम्म। लेकिन ये मतलब शुरुआत कैसे हुई? और आपने जिस तरीके से मतलब ये क्या कॉन्फिडेंस है कि भाई आप लिख भी खुद रहे हो, आप डायरेक्ट भी खुद कर रहे हो और एक्टिंग भी खुद कर रहे हो, मतलब ये तीनों चीज़ परफेक्शन से कर रहे हो। ये मैंने कहा था जब मैंने ऋषभ शेट्टी की जो मूवी थी कांतारा, जब वो देखा था तो वो मुझे एक ऐसा ब्रिलियंट एग्जीक्यूशन लगा, acting, direction as well as writing, it was mind blowing.
Thank you.
और इसमें मतलब this is second example I am seeing कि तीनों में जो परफेक्शन है वो कैसे, मतलब एक्टिंग के लिए तो कई साल मतलब स्कूलिंग चलता है, कई एग्जिट मतलब बहुत प्रैक्टिस करना पड़ता है, तो आपने ये तीनों चीज़ें कैसे किया?
अब क्योंकि मैंने इसको
मतलब मैं चाहता हूँ कि आप शुरू से बताएँ थोड़ा कि ये शुरुआत कैसे हुई, कि कैसे आया कि मैं लिखती हूँ और इसको मतलब मूवी डायरेक्शन में जा गए कैसे?
तो शुरुआत Kazi से करते हैं।
हम्म।
Kazi शुरू हुआ था एक बहुत ही शॉर्ट स्टोरी पे। तो मेरे हस्बैंड दार्जिलिंग से हैं, तो उन्होंने अपने पूरे जर्नी में he has faced lot of racism. वो इवन फ्रॉम मतलब वो बड़े हैं, ग्रू अप इन चेन्नई।
अच्छा।
अब चेन्नई में बहुत ज़्यादा बिकॉज़ पीपल लाइक हिम वो लोग नहीं हैं उधर, तो वो बहुत फेस कर चुके हैं।
हम्म।
कभी कभी वो अपने आप पे ना एक बुरा फील होता था उनको। तो जब मेरा बेटा पैदा हुआ, मुझे लगा कि आई डोंट वांट मेरा बेटा भी सेम चीज़ से गुजरे।
हम्म।
तो मैं चाहती थी कि I wrote a short story for my husband कि अगर कोई उसको ऐसे बोल रहा है, ए chinki, that's a bad word, illegal,
hmm.
टाइम बता। तो उसको इतना गुस्सा आता है उस उस कैरेक्टर को शॉर्ट स्टोरी में कि वो उसके ऐसे आँखों में देखता है, बोलते है, तू मेरे से क्या टाइम पूछ रहा है, तेरा टाइम अब गायब, you don't know who you are. तो वो ऐसा बोल के फिर टाइम बोलता है साढ़े छः। फिर अगले दिन जब वापस आता है देखता है वही बंदा उसका बॉस से रोड पे बैठा हुआ है, उसका शर्ट वर्ट खुला हुआ है, टाई ऐसी निकली हुई है, ऐसे ना वो लॉस्ट बैठा है कि वो पहचानता नहीं अपना। That's when he realizes he has super power.
power. Hmm.
मैंने एक चीज़ जो उनके आँखों को लेकर बोलते हैं उस चीज़ को मैंने I used that to give him a super power, that character.
hmm.
फिर फिर I thought of developing it into a script. जब स्क्रिप्ट बनाया तो that time I didn't know I was going to make it. तो उसमें air force ऑफिसर था, उसमें <laughs> एटीसी था, उसमें हेलीकॉप्टर था, बहुत कुछ था।
हम्म। अच्छा। अच्छा। तो आपके अपने दुनिया भी उसमें आ गई कहीं ना कहीं।
Yes, you write from experience and what you observe in the world.
hmm.
तो फिर जब उस पॉइंट तक मैं पहुंच गई थी, मेरा एक स्क्रिप्ट धर्मा के पास जाके शॉर्ट लिस्ट हुआ था, another different script, women oriented, बहुत ही पावरफुल स्टोरी था।
अच्छा।
तो उनका था कि जब बनेगा तब हम आपको बताएंगे the payment and everything.
okay.
So that if I am thinking of leaving service, मतलब अगर मैं छोड़ने जा रही तो वो क्या श्योरिटी है, कुछ भी नहीं।
हम्म।
मैं क्या दिखाऊँगी, कुछ हमें होता ना कि दिखाने के लिए कुछ, या तो पेचेक होना चाहिए, कुछ होना चाहिए। मैंने सोचा कि हम ही बनाते हैं मेरा स्क्रिप्ट। जब मेरे दिमाग में ये चीज़ आया बिफोर टेलिंग my husband, मैंने उसको अपने बजट के हिसाब से लिखा कि मैं रिटायर हो रही हूँ, मेरे को इतना मिलेगा, मेरा इतना सेविंग्स है और मैं थोड़ा सा लोन लूँगी तो कितना होगा।
अच्छा। हम्म।
उस हिसाब से मैंने सोचा कहाँ कहाँ कैसे, और स्टोरी को मोल्ड कर दिया जो आपने देखा Without air force in it.
डेवलप। हम्म। अच्छा।
तो बस
तो आपने जब रिज़ाइन किया air force से और फुल्ली इसको डेडिकेट किया कि भाई ये करना है, तब आपको क्या लगा था कि मतलब जो एग्जीक्यूशन जहाँ तक था, जो आपके दिमाग में था कि क्या-क्या मुझे करना है, क्या आपको लगता है कि उस सेटिस्फेक्शन से आप कर पाए उस चीज़ को?
नाइन्टी परसेंट जो मेरा स्क्रिप्ट था हम उसको बना पाए, but because I didn't have a lot of experience with मतलब एनी एक्सपीरियंस विद डायरेक्शन, कुछ चीज़ें हैं जो मैंने नहीं शूट किया, कुछ एंगल्स थे जो शायद मुझे चाहिए होंगे, जो मेरे को समझ में आया एडिटिंग के टाइम पे।
हम्म। हम्म।
तो मेरा education was not just in the pre production, not just shoot के दौरान, बट एडिटिंग के टाइम में मैंने बहुत कुछ सीखा।
अच्छा।
और मेरे जो एडिटर है औरित्रो दत्ता बनिक, he is amazing, is a very young boy, मतलब professional, he is a child artist, मतलब वो बचपन से एक्टिंग करते आ रहे हैं।
हम्म। हम्म।
अभी उनके प्राइम में भी उनका एक बहुत ही अच्छा सीरीज़ है जिसमें वो एक्ट कर रहे हैं।
अच्छा, कौन सा?
It's a college one, college लास्ट इसी साल निकला था।
अच्छा।
सॉरी मुझे याद नहीं आ रहा। He plays the role of this Bengali boy it's set in Kota IIT
hmm. अच्छा कोटा फैक्ट्री क्या?
नहीं नहीं Kota factory but one more like that prime very good actor तो उन्होंने because he has acted because he he does editing he took the time out मेरे को सिखाने के लिए कि हम ऐसे करेंगे ऐसे करेंगे ऐसे करेंगे।
अच्छा अच्छा। हम्म।
तो the story was reborn there मेरा अकेले का एफर्ट नहीं है ना इसमें, सब बहुत सारे लोगों का एफर्ट है इसमें।
okay. हम्म। एंड जब कास्टिंग का आपने सोचा पहले कॉस्ट की बात कर लेते हैं क्योंकि जब इतना बड़ा प्रोजेक्ट होता है मतलब फिल्म बनाना हमारे लिए ये है कि यार पता नहीं कितने करोड़ रुपए लगेंगे। तो आपका बजट इस सेंस में कैसे बना? मतलब ये एक जो बडिंग डायरेक्टर्स और जो फिल्म मेकर्स हैं उनके लिए भी एक वो रहेगा कि कितना बड़ा बजट का बजट का क्या मतलब आपका पूरा थिंकिंग था इस प्रोसेस में?
मैं, मेरा बजट था कि मेरे पास जितना है वो मैं अदर देन मतलब वो छोटा लोन के अलावा मैंने कुछ एक्स्ट्रा नहीं किया।
हम्म। हम्म।
जो जो लोन मेरे पेरेंट्स से एंड बैंक से थोड़ा सा लोन है, ताकि इतना मैं वापस कमा सकूँ वापस।
हम्म।
मेरा ये थॉट प्रोसेस था कि बाकी जो मेरे अकाउंट से जा रहा है या जो मेरे सेविंग्स है वो मैं एज लर्निंग वैल्यू लूँगी कि अगर मैं बाहर जाके पढ़ाई करती तो। This is a personal thing. Other than that मेरा जितना बजट था मैंने उस हिसाब से लोकेशन रखा, मैंने उस हिसाब से इक्विपमेंट रखा।
hmm.
ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपेंडिचर मेरा पोस्ट प्रोडक्शन एंड इक्विपमेंट्स में रहा है।
अच्छा।
And in hiring the best. मेरे अलावा कोई और नया नहीं था सेट पे, टेक साइड में।
हम्म। हम्म।
एक्टर्स बहुत सारे नए थे, बट ताकि मैं भी अनाड़ी सारे <laughs> अनाड़ी तो वो भी नहीं बन पाएगी।
हम्म।
तो मेरे उनका भी गाइडेंस था मेरे पास, लाइक उनका उनका एक्सपीरियंस का वैल्यू था मेरे पास।
हम्म। हम्म।
तो और बजटिंग जैसे मेरे एक बताती हूँ मैं आपको, मेरे प्रॉप मास्टर एंड मेरे जो प्रोडक्शन डिज़ाइनर नुरसांग भुटिया, उन्होंने बोला कि इस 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 आइटम का इतना लगेगा। मैंने कहा नहीं, हमारे पास पचास हज़ार है, इसमें जो आएगा आएगा, बैग बोरो स्टील यही करेंगे हम।
हम्म।
तो they went with that.
हम्म।
जैसे अकोमोडेशन के लिए मैं खुद जा जाके आफ्टर शिफ्ट में ड्यूटी में जाती थी, क्योंकि एक जगह बोला एटीन हंड्रेड पर पर्सन, तो मैं इतने दिनों का नो नो बहुत ज़्यादा है।
ये तो कम ही है, ज़्यादा तो नहीं है। <laughs> अच्छा कितने लोग थे पूरे?
फिर मैंने about forty four at any time, तो फिर मैंने बोला कि नहीं, फिर मैं खुद गई, फिर टू फिफ्टी पर हेड के हिसाब से, two fifty per head, because I have shown my face, I have shown मेरी मतलब फौजी के पास कितना होता है।
forty four अच्छा। हम्म।
इसमें अगर मूवी बनाएंगे उनसे दैट पर्सनल टच बहुत मैटर करता है। अगर आप किसी के हाथ में छोड़ दोगे जब आपका बजट कम है तो आपका बजट कभी विद इन बजट नहीं रहेगा।
हम्म। हम्म।
आपको अगर करना है अपना बजटिंग तो आपको हर चीज़ करना पड़ेगा।
हम्म।
तो टू फिफ्टी इनिशियली था, फिर थोड़ा बढ़ चढ़ के फोर फिफ्टी हो गया।
तो आपको लगा कि अगर मतलब आपको ये नहीं था कि यार मतलब थोड़ा जो एक्टर्स मैं ले रही हूँ, जो हायर कर रहे हैं, जो इसमें फ़िल्म करेंगे, उनमें कोई भी बड़ा स्टार नहीं है एज सच और हाँ बट मतलब
शिशिर सर हैं उसमें but not according to yes the O T T जो आजकल डिमांड करता है सर तो has been in this industry for so many years मैंने even Sunil Thapa sir forty eight years in the industry Heeba Shah she has been doing theatre for so long तो मुझे मेरे एक्टर्स की कीमत थी मतलब मुझे उनका एक्टिंग चाहिए था।
या हम्म। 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 हम्म।
क्योंकि as such I could not afford मतलब मैं नहीं अफोर्ड कर सकती थी बड़े एक्टर्स पर मुझे, मैंने वैसा सोचा भी नहीं।
हम्म।
मेरे को मेरे कैरेक्टर्स के हिसाब से चाहिए।
हम्म।
हीबा को मैंने I saw her in a short film anthology film Dharma का ही अगेन जिसमें she plays it's a horror one जैसे मैंने उनका चेहरा देखा, मुझे लगा हाँ she is Mrs Jaya. और मैं I just मैंने उनको इंस्टाग्राम पे मैसेज किया रिप्लाई भी आ गया तो फिर मैंने कहा, चलो आगे बढ़ते हैं।
हम्म। ओ, तो सारे ऐसे ही हायर हुए क्या?
Shishir sir through friend of a friend of a friend.
अच्छा।
अगर आप एक बार दुनिया को बोल दो ना कि मुझे ये चाहिए, कहीं ना कहीं से जुगाड़ हो जाता है।
आ ही जाता है। हाँ। एंड uh, ये सारे के सारे जैसे आपने बताया कि जया जी का कैरेक्टर जिस तरीके से है वो सारे आपको कैसे विजुअलाइज हुए? क्योंकि उस चीज़ के लिए आप अगर आप अपनी मूवी विजुअलाइज कर रहे हो स्क्रीन पे तो आपके पास कम से कम मेरे हिसाब से कम से कम सैकड़ों मूवी तो आपके पीछे होना चाहिए कि देखे हुए होना चाहिए कि आप उसको विजुअलाइज करो। तो क्या आपका इंटरेस्ट इतना था कि आप बहुत मूवीज़ वगैरह देखते थे?
मैं माई मेरा विजुअलाइजेशन मूवी से बिल्कुल नहीं आया। मेरा विजुअलाइजेशन किताबों से आया।
अच्छा।
My first love is books, my best friends were books.
अच्छा। हाँ।
इन्होंने कभी मेरा साथ नहीं छोड़ा, चाहे लाइफ में कुछ भी हो जाए।
हम्म।
और ऑल्सो रेडियो, रेडियो पे मैं वो बायोस्कोप देखती थी, सुनती थी, तो आँख बंद करके पूरा मूवी दिमाग में चल रहा होता है सिर्फ लोगों के आवाज़ से।
हाँ। So you are visualizing on your own.
हाँ, तो बुक्स से विजुअलाइज करना एक। तो Kazi जब पहली बार दिखा था with the air force elements and all in it, वो अलग विजुअलाइज किया था मैंने। फिर when I reach the final draft after seventeen redraft, it was a different, मतलब सारे कैरेक्टर्स अलग थे मेरे दिमाग में। Kazi बहुत ही अलग था।
हम्म.
पर जब मैंने like Biswas Timsina was not my first person I had approach, I had approach many people, पर जब मैंने बिस्वास को देखा, मेरे को मेरा जो इंटेंशन था not to have a hero like hero, because Roma को भी अगर आपने देखा होगा, she is a soft bodied woman, she is a soft personality, जैसे जैसे हम होते हैं, not all of us are chiselled and that.
Hmm. Yeah. Yeah.
तो हमारे, हम जैसे नॉर्मल लोगों के लाइफ में एक्स्ट्रॉर्डिनरी चीज़ें हो सकती। जब मैंने एक बार बीटी बिस्वास तिमसेना को देखा, मैंने मेरा लगा कि नहीं मुझे यही बंदा चाहिए, तब मैंने उसके कैरेक्टरिस्टिक्स Kazi में डाले।
O!
The funny elements and on set भी कुछ कुछ इम्प्रॉम्प्टू हुआ था। There was one scene where Kazi पूछता है कि should I do the kitchen? She is like no. Should I do this? No. Is like should I do you?
सब कुछ कर लिया है, हाँ।
Should I do you? That's such a naughty line.
<laughs> हाँ।
I would not have written it. उसने वहीं पे बोला, हमने रख लिया।
हुँ।
So everybody brought their own. Benji was very different. Benji was a Bengali man uh, when I had written it.
अच्छा।
But then when Shishir sir came, no, I had to make him, because Shishir sir is there.
हाँ।
I want to in, imbibe his his experience, his his characteristics and all that.
hmm. His experience and या
So it had it went through another revision. जैसे मिसेस जया के लिए मोस्टली सेम था, but Hiba had pointed out कि ये ये एलिमेंट्स शायद सही नहीं लग रहे हैं।
हुँ,
I imbibe those also.
hmm, Okay.
It's a very collaborative, बहुत टीम वर्क है, बहुत ज़्यादा।
पूरा टीम वर्क है।
It's a living breathing thing.
हुँ,
तो स्क्रिप्ट लेवल तक कुछ था, शूट पे कुछ था, फिर एडिटिंग लेवल पे कहानी थोड़ा सा मॉडिफाई होता है।
हुँ। But how do you get in touch with all these people? मतलब कैसे जैसे आपने कहा कि एक्टर्स का जैसे आपने अप्रोच किया कि किसी के थ्रू एक एक उनका एक सर्कल है, कहीं न कहीं वो आपको आ गया। लेकिन पोस्ट प्रोडक्शन वाले, कैमरा वाले, ये सब लोग कहाँ से मतलब कैसे आपने अप्रो
Camera, Shubho was my first, my my cinematographer, first person I had hired for the thing before through LinkedIn.
हाँ, hmm.
तब मुझे कुछ पता नहीं था कहाँ से क्या।
अच्छा,
एंड शुभो सेड कि मैंने दस साल में लिंक्डइन खोला नहीं, पहली बार देखा मैसेज आया लिंक्डइन पे।
हाँ, अच्छा।
तो देन ही जितने भी लोग जुड़े हैं it's only because of the script, क्योंकि मैं कौन ही हूँ, मैं मेरा कोई बॉडी ऑफ वर्क नहीं है, कुछ भी नहीं है कि मैं दिखाऊँ।
हुँ, हुँ। यही तो मेरे सबसे बड़ा सरप्राइज़ है कि हाँ, हुँ,
<laughs> तो स्क्रिप्ट की वजह से लोगों लोग आए। My editor through Shubho, I told मेरा बजट ज़्यादा नहीं है, हम बाकी जगह भी गए बट पर आवर एक्सपेंस है और मुझे अगर 120 घंटे काम करने हैं वो मेरे लिए बहुत ज़्यादा हो जाता।
हुँ।
तो again cost came into factor and Auritra did not bargain once also with me. उसने बोला ठीक है। सो
और अ, इसमें टोटल कॉस्ट अगर मैं पूछूँ तो कितना लगा होगा ये- इस टाइप के प्रोजेक्ट में जब हम बात करते हैं? बिकॉज़ ये डेढ़ घंटे की मूवी है।
हाँ, सो अप्रॉक्सीमेटली 65, 65 टू 75 बोल सकते हैं because I have not added my cost to it.
हम्म, लैक्स। अच्छा।
Two years of <laughs> running a household.
<laughs> Not working. so हाँ, सो बट अगर आप थोड़ा मतलब mainstream actors, I am not talking about stars but mainstream actors who know really well how to act, theatre actors and who are popular also, अगर उनको लेते तो करोड़ से ऊपर चला जाता बजट कहीं ना कहीं।
Again depends.
या यू डिडंट फील कि यार उनकी ज़रूरत नहीं है, they are not fitting into these characters.
I didn't, एक्चुअली रोमा के लिए I had approach another person two other people both beyond my budget.
अच्छा। Okay.
तो फिर अल्टीमेट वो लास्ट चॉइस मैं थी। <laughs> That was not the first choice for
नहीं the I I mean what you have done with that character is brilliant.
thank you.
जो एक्टिंग आपने की और पहली बार आप ये कर रहे हो तो इट्स ब्रिलियंट. उसमें आप कैसे मतलब जैसे हम क्या होता है ना कि रियल लाइफ में जिस तरीके से हम बिहेव करते हैं और जिस तरीके से आप स्क्रीन पे अगर उस तरीके से बिहेव करो तो आप पागल घोषित हो जाओगे। मतलब हम वी आर वेरी कैजुअल.
मेरे को उल्टा लग मेरे को उल्टा लगता है कि हम रियल लाइफ में खुद की तरह नहीं रह सकते।
हम्म
आप कितना अपने ट्रू नेचर में रहते हो।
हम्म हम्म
You are always somebody the version of you sitting जो आप मेरे साथ बात कर रहे थे, I am sure वो आप हमेशा ऐसे नहीं रहेंगे।
हम्म
आप किसी और के साथ किसी और की तरह। और मुझे लगता है कि कैमरा के सामने मैं जो हूँ एज दैट कैरेक्टर मैं वो असली में दिखा सकती हूँ।
हम्म हम्म
अगर मुझे रोना आ रहा है तो मैं रो सकती हूँ। मैं इस एज में मेरा चार साल का बेटा अगर मुझे रोना आएगा ना तो मैं अपने आप को रोक देती मैं कुछ और सोचने लग जाऊँगी, मैं वो महसूस ही नहीं करूँगी।
हम्म
और कैमरे के सामने वो तो मेरा एक प्रिविलेज है कि मैं वो बन सकती हूँ, मैं कर सकती हूँ, मैं एक्सप्लोर कर सकती हूँ, मैं पागलपन दिखा सकती हूँ।
हम्म।
That's the most beautiful medium, मेरे को ऐसा लगता है।
तो कहीं आप ऐसा तो नहीं कि डायरेक्शन से शुरू किया और फिर एक्टिंग में पूरा <laughs> फुल टाइम वहां पे चले गए?
कोई कोई देगा अपॉर्चुनिटी, वाई नॉट.
अरे कोई देखा क्या, आप खुद दो ना अपने आप को, अब तो आपने शुरू कर दिया है।
हाँ,
तो नाउ यू आर थिंकिंग कि अब यू फील कि आपने जिस तरीके से डिस्क्राइब किया कि एक्टिंग में इतना एक्सप्रेशन आप कर सकते हो, तो क्या जो नेक्स्ट प्रोजेक्ट्स होंगे आपके उसमें आप चाहोगे कि अब थोड़ा मज़ा आने लग गया ना कि एक्टिंग करना है मेरे को, तो एक कैरेक्टर तो मेरे को रखना चाहिए।
नहीं, मेरे लिए अब उल्टा हो गया।
अच्छा।
मुझे अभी लगता है कि जिसमें मैं डायरेक्ट कर रही हूँ, I will concentrate on direction, because मेरे को मेरा खुद का जब मैं रोमा को देखती हूँ, कुछ कुछ सीन्स में मेरा मन करता है यार क्या हो रहा है यहाँ, what is she doing.
हम्म। अच्छा। What exactly बताओ कौन से सीन में ऐसा लगा?
हाँ, एक डाइनिंग हॉल पे वो बैठे हुए हैं, वो बोलती है विजय द राइटर, तो वो
हम्म। हाँ, बट वो बोलती है क्या? नहीं बोलती है वो तो आवाज़ आती है बस।
एक तो उसके मन में आता है, but then the rest the entire scene मुझे ऐसा लगता है कि it could have been thousand times better.
हाँ। हाँ। हम्म।
मेरा पर्सनल ऐसा फीलिंग।
नहीं वो ठीक है, मतलब वो मैं मानता हूँ कि कई जगह पे सिर्फ वो मोमेंट नहीं, कई जगह पे ऐसा है कि जो अकम्प्लिश्ड एक्टर्स हैं वो कहीं ना कहीं वो थोड़े से रफ एजेस उसमें हैं, बट दैट इज़ ठीक है, मतलब वो because you are doing it first time and there are many people who are also doing it first time, वो उतना परफेक्शन नहीं है जो जिसने पचास मूवी किया है और तीस साल से थिएटर कर रहा है, ऑफकोर्स वो डिफरेंस होगा।
हम्म।
बट ओवरऑल I am ये काफ़ी बढ़िया मतलब एग्जीक्यूशन है। आ, तो एक्सपीरियंस कैसा रहा आपका ये बताइए कि जैसे आप पहले हैं आपने ठीक है आप सत्तर लाख का हर कोई तो अफोर्ड नहीं कर सकता है you have worked for ten years in IAF and your of course your husband is also there in service तो अगर आप नहीं तो वो पे पे करेंगे लोन।
तब जाके I am able to this is a privilege नहीं, ये प्रिविलेज है कि आ, मैं जो मैं जो कर पाई हूँ वो हर कोई नहीं कर सकता।
हम्म।
इस लेवल पे with this kind of budget but ज़रूरी नहीं कि आप नहीं कर सकते। मैं अगले जो प्रोजेक्ट्स करूँगी मैं इससे बहुत कम में बनाऊँगी।
हम्म।
क्योंकि मैंने ऐसे रखा क्योंकि जैसे मेरा कैमरा है एरी अलेक्सा मिनी और वो कोलकाता से लाने का भाड़ा फिर उनके साथ वालों का भाड़ा फिर दिन का भाड़ा वो उसमें बहुत ज़्यादा एक्सपेंडिचर बढ़ गया था।
हम्म। हम्म।
पर why not with these cameras जो आप अभी यूज़ कर रहे हैं? With good lighting with that's why knowledge is very important मेरे को लगता है अब मैं अपने आपको सिखाऊँगी how to reduce my budget how can I do it with a mobile phone कौन गारंटी दे रहा है मेरे को कि नेटफ्लिक्स ही खरीद रहा है मेरा प्रोजेक्ट अगर वो नहीं खरीदने वाले हैं तो मैं क्यों उस लेवल पे बनाऊँ?
hmm.
वो काश किसी दिन ऐसा होगा। नहीं, अभी I story telling is important कहानी बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म।
एक Kazi is not just Kazi सिर्फ़ एक माइंड बेंडिंग स्टोरी नहीं है। काजी में बहुत सारे सोशल कॉजेज है जो मैं अपने बच्चे को अगर कुछ समझाना चाहती हूँ कि बेटा don't do this बेटा do this don't do this do this में वो नहीं समझेगा। उसको कहानी बताऊँगी, वो रिलेट कर पाएगा किसी कैरेक्टर को, तभी वो अपना पाएगा।
हम्म।
That was the purpose with Kazi. किसी दिन किसी के पास टाइम हो तो मैं वो भी एक्सप्लेन करूँगी कि क्या क्या <laughs> चीज़ें हैं।
टाइम है बताइए बिल्कुल टाइम है।
एक तो रेसिज्म है ही, जो काजी का बात किया है, जैसे बहुत कैजुअली वो बोलती है ना कि मन में ही बोलती है, she not वो मुँह पे नहीं बोलती कि जी साला चिली चिकन।
हम्म। हम्म।
फिर वो बोलते हैं कि अरे थापा सेम थिंग। ये वाला एक्चुअली मेरे हस्बैंड के साथ हुआ था।
हम्म।
जब ही is Gurung but उनको ऐसे थापा थापा बोलते हैं, तो इट्स वेरी एनोइंग. आपको अच्छा नहीं लगेगा हर बार कोई आपको ऐसे पोक करे।
हम्म।
तो ये चीज़ नॉट इन अ वेरी कि नॉट लेसन की तरह नहीं सिखाया है, वो पार्ट ऑफ द स्टोरी है, it is going along.
मतलब वो स- हाँ exactly. Hmm. You actually sympathise with the character and you imbibe that quality यार कि मतलब ये सब नहीं होना चाहिए। बिल्कुल।
जैसे रोमा का है, जब वो एक इंटीमेट सीन है उनका बेडरूम में, she is pregnant, she is the one जो अपने हस्बैंड को मतलब किस करने की कोशिश करते हैं, मतलब जो भी होता है उनके बीच।
हम्म। हम्म।
ये इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि हम प्रेग्नेंट वुमेन को बस एक गाय की माता की तरह देखते हैं, बट एक प्रेग्नेंट औरत के भी नीड्स है, वांट्स है, डिज़ायर्स है।
नीड्स हम्म।
Intimacy is not just being physical, it is also मन का मिलाप, आपका सोच, एम्पथाइजिंग, बहुत सारी चीज़ें।
हम्म।
फिर जैसे Kazi बोलता है कि मेरा मेरा काम है
कमाना हाँ हम्म।
कमाना। वो बोलते हैं कि इसकी किसने बोला है? मतलब सर्वाइवल हर किसी का रिक्वायरमेंट है। तो इसमें जेंडर कहाँ से आ गया?
हम्म।
मुझे भी सर्वाइव करना है। अगर मैं
बट वो रफ एज है। मैं अगर वो कहूँ तो वो कहीं ना कहीं फ़िल्म मेकिंग में उसको थोड़ा सा और मतलब rather than rather than through dialogue उसको एक मतलब कुछ और तरीके से दिखाया जाता मुझे नहीं पता मतलब मेरे को तो कुछ नहीं पता है फ़िल्म मेकिंग का but
हाँ। और explore हाँ। आई नहीं नहीं I will take this I will take this as constructive criticism कि नेक्स्ट टाइम मैं उसको डायलॉग की जगह how else can I explore it
hmm. जैसे कहीं ना कहीं रेसिज्म की अगर हम बात कर रहे हैं ना डायलॉग की नहीं आपको वैसे नहीं करना चाहिए था उसके साथ बिहेव नहीं करना चाहिए था उसको थापा नहीं बोलना चाहिए था रादर देन मतलब वैसे बताने की बजाय डायलॉग के through you have shown it उसी तरीके से उसमें भी you could have shown it on that sense I am saying but maybe you didn't have time और वो सब रहता है ना।
हम्म। हाँ हाँ हाँ। उस टाइम पे मुझे उसका माइंड रीडिंग एंड रोमा का डरना कि वो बोलता है कि क्योंकि वो उसकी पीठ पीछे ऐसे मन में सोच रही है और उसको नहीं समझ में आ रहा कि वो मन में सोचा उसने, उसको लग रहा है वो उसने बोला है।
हम्म।
तो मैं ये भी दिखा रही हूँ Kazi कैसे समझ नहीं पा रहा कि रियलिटी क्या है, मन का सोच क्या है।
हम्म। हम्म।
तो जब वो जवाब देता तो रोमा डर भी जाते बट फिर भी वो उसको बेनिफिट ऑफ डाउट देते। इन दोनों के बीच का रिलेशनशिप भी बहुत एक्सप्लोर किया मैंने कि अ मैन इनका एक जैसे मिसकैरेज हुआ एंड ऑल that, रोमा वो मूव ऑन करना चाहते बट Kazi को गिल्ट होता है बहुत कि वो उस टाइम पे अपनी वाइफ के पास नहीं था जब ये सब हुआ था।
हम्म।
उसको ऐसा लगता है शायद अगर वो होता तो शायद ये नहीं होता।
हम्म।
जिस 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 इंसिडेंट जो इंसिडेंट हुआ ही नहीं उसका जवाब तो कुछ भी n number of to the power n हो सकता है ना।
बिल्कुल। हम्म।
तो वो गिल्ट लेके बैठा रहता तो वो उसके साथ नहीं जा पाता, क्योंकि वो उसके साथ नहीं जा पाता है।
हम्म।
वो अपने मन में अज्यूम करता है कि इसका किसी के साथ अफेयर चल रहा है, जो विजय कैरेक्टर है।
हम्म।
असलियत असलियत में they never had an interaction, but उसको ऐसा लगता है कि because I can't, क्योंकि मैं उसको नहीं दे सकता ये चीज़ें, प्यार और जो उसको चाहिए एक साथ ही का, तो वो विजय के पास जा रही होगी।
हम्म। हमारे इधर एक कहावत है कि वहम की कोई दवाई नहीं है तो तो वो वाली बात है ना तो वो उसी उसी कांस्टेंट लूप में वो कहीं ना कहीं जीता है character but the way it has been shown मतलब आपको पूरी मूवी में सस्पेंस जो है मैं मतलब जैसे मैंने आपको बताया वो मूवी कहीं ना कहीं जाने जान जो मूवी आई थी जयदीप अहलावत और करीना कपूर की उस लेवल की मूवी है वो।
वाह। हाँ। करेक्ट।
बट उसमें शायद कि किसी भी करेक्टर का दो तीन करेक्टर हैं ठीक है मेन है बट उनको भी उतना नहीं है। It's more focused is on story and story telling rather than कि मतलब एक चीज़ पे फोकस है। तो वो बहुत ब्रिलियंट है। और वो क्योंकि शायद वो जो रफ एजेस मैंने हमने बात किया वो नेचुरल है इस वजह या, या, या वो तो कांस्टेंट इम्प्रूवमेंट।
वो नेक्स्ट मेरे स्टोरी टेलिंग में मैं अपनाऊँगी।
अगर आप किसी भी अकम्प्लिश्ड डायरेक्टर की अगर मूवी आप 20 साल पहले जाके देखोगे आ, और वो after doing all this assisting और ये सब सबके साथ थोड़ा बहुत काम करके आप तो डायरेक्ट कूद गए इसमें फील्ड में, तो it is very new for you. और ये तो मतलब मतलब हमारा तो मैं फिर भी सोच सकता हूँ कि हम कुछ तो कैमरा में हम बात करते हैं, हमारा कुछ स्टोरी टेलिंग है कि किस तरीके से प्रेजेंट करना है। You are completely from a different background. आप तो आर्म फोर्सेस से आके यहाँ पे it's a completely different world. तो थोड़ा ये बताइए कि जैसे एज अ culture Bollywood और the whatever we can call it Indian film industry और indian armed forces और IAF, इनमें क्या कल्चरल आपको क्या मतलब डिफरेंट लगा?
सिमिलैरिटीज़ बहुत हैं।
अच्छा।
द रैंक स्ट्रक्चर है, एक कम्युनिटी टाइप है।
हाँ।
uh, मैं बॉलीवुड नहीं बोल सकती बिकॉज मुझे नहीं पता बॉलीवुड क्या है।
हम्म।
I have met few people part of Bollywood, but but that doesn't mean I am from Bollywood और I know Bollywood.
Who are part of this industry? True.
मुझे फिल्म सेट का जो लगा और एक एयरफोर्स बेस का बहुत सिमिलैरिटी।
हम्म। अच्छा।
As the director you are, आप एओसी की तरह एयर ऑफिसर कमांडिंग एक बेस के।
हम्म।
मुझे एज डायरेक्टर मुझे नहीं पता कि कौन सा पर्सनली, ऐसे बहुत सारे डायरेक्टर्स हैं जिनको हर चीज़ पता है, बट ज़रूरी नहीं है कि आपको पता हो। आपको अपना विजन पता होना चाहिए, आपको अपने मन के पर्दे पे पूरा मूवी दिखना चाहिए और आप में इतना कैपेबिलिटी हो कम्युनिकेशन का कि आप बाकियों को भी यही पिक्चर दिखा सको, चाहे वो आपके सेट डिज़ाइनर हो एंड ऑल।
हम्म।
तो एओसी बेस की यही करते हैं। एओसी को नहीं पता कि रनवे का डेप्थ कितना होना चाहिए या फिर मेरा रडार में कितने एच पी एज है, एट एच पी एज है, सेवन एच पी एज है, कितने वर्किंग है, कितना रोटेशन पर मिनट है।
हम्म।
मुझे बेसिक पता है, पर अगर ख़राब हो गया एज रडार कंट्रोल मुझे नहीं पता कैसे फिक्स करना है। उसके लिए स्पेसिफाइड काम है जिसका स्पेसिफाइड रोल है। और एयर एयरफोर्स में क्या है, you are given responsibility. As a 21 year old, when I was 21, I had the entire uh, पूरा वो फ्लाइंग मेरे अंडर था जब मैं डैड को होती थी, ड्यूटी air traffic controller.
हम्म।
तो मेरे अंडर चार सी एफ टीज़ होते थे, सी क्रैश फायर टेंडर होते थे, सारी फ्लाइंग मेरे कमांड्स पे हो रही है।
हम्म।
हालांकि I am doing on behalf of somebody, but अगर इमरजेंसी होगा I have the decision making power, I will tell my crew. अगर क्रू नहीं है, क्रू चीफ ऑफिसर ऑपरेटिंग, अगर उनसे बात नहीं हो पा रही है, एस एफ एस नहीं है, कुछ है तो स्प्लिट सेकेंड डिसीजन कौन लेगा?
हम्म।
ये डिसीजन मेकिंग पावर मेरे को फौज ने कितने पहले से दिया है। तो same thing I believed in my in my on set also कि जो बंदा है अगर वो समझ गया करना क्या है तो मैं फिर उंगली नहीं करूँगी उसको।
हम्म।
मैं I believe your adults, आप एडल्ट्स हो, आप प्रोफेशनल हो और आप प्रोफेशनली काम करोगे। एंड टचवुड ऐसा ही हुआ। आप जितना रेस्पेक्ट दोगे लोगों को, जितना स्पेस दोगे काम करने के लिए, वो उतना ही अच्छा करेंगे। अगर उनका हाथ पकड़ ले, मेरे साथ होता था अगर कंट्रोलिंग में अगर कोई मुझे बोलेगा tell him to turn right heading two seven zero, tell him to climb to three thousand feet, उसका नेक्स्ट कमांड मैं नहीं दे पा रही हूँ, क्योंकि मुझे लगता है ये बताएंगे तब मैं बताऊँगी, because you become a parrot.
हम्म। Hmm.
You can not be a controller and be a parrot.
True.
Same with with my D O P, I can not tell him कि एग्जैक्टली इस, इसमें जूम इन करो वो करो। वी कोरियोग्राफ थिंग्स, यस कुछ कुछ सीन्स हैं जहाँ पे कोरियोग्राफी की बहुत ज़रूरत पड़ी थी, but that's a combined effort जहाँ पे रिक्वायर्ड है।
हम्म। क्या आपको लगता है कि ये एक बहुत ही अच्छा मतलब चीज़ हुआ कि अगर आपको सब कुछ आप नहीं फोर्स कर रहे हो, कि आप नहीं बता रहे हो कि भाई ये एंगल लो, और उस बंदे पे ट्रस्ट कर रहे हो कि he will take the angle that is, because उसको भी एक्सपीरियंस है ना दस साल का, पंद्रह साल का।
हम्म, हाँ। उतना ही है एग्जैक्टली, उनको एक्सपीरियंस भी है।
हम्म।
ऑल्सो एक सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस होता है ना कि my contribution to if you are if if I make him somebody जो सिर्फ होल्ड करे किसी चीज़ को, उसमें क्या दिलचस्पी लगेगा उनको।
हम्म। हम्म।
वो जितना मेरे डीओपी को वो प्यार है, मोहब्बत है इस मूवी से, उन्होंने इतने बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स किए हैं, उससे सबसे ज़्यादा प्यार उनको Kazi पे है, मेरे एडिटर को भी है, बिकॉज एडिटिंग में ऑल्सो मुझे नहीं पता था कुछ, तो आई आई मैं उनके एक्सपर्टीज पे बैठे हुए थे।
हम्म। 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 तो उनका भी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी का जो हम्म।
सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी है। हमारे air force में एक बंदा होता है बर्ड वॉचर।
अच्छा।
बर्ड वॉचर का काम है बर्ड्स देखना रनवे के, बिकॉज एक बर्ड घुस गया पूरा इंजन राइट ऑफ हो जाएगा, उससे भी ज़्यादा बड़ा हादसा हो सकता है।
हम्म।
उसका इतना वाइटल जॉब है, पर अगर वो अपना जॉब नहीं करेगा तो फ्लाइंग नहीं हो सकती।
हम्म।
अगर बर्ड वॉचर नहीं है तो फ्लाइंग शुरू हो सकता है।
और मिलियंस ऑफ डॉलर्स का लॉस भी हो सकता है। हम्म।
तो ही ही नीड उसको पता होना, उसको क्या मोटिवेशन मिलेगा, उसको तो लगेगा मैं दिन भर तो बर्ड्स ही देखते रहता हूँ, मेरी क्या वैल्यू है।
हम्म।
पर उसको समझाना पड़ता है कि भाई अगर तुम नहीं करोगे ये काम, फ्लाइंग नहीं हो सकती है। Every person in air force knows their value.
हम्म।
और इसलिए मैं भी चाहती थी कि मेरे सेट पे जो कोई भी है एकदम उसको अपना वैल्यू पता हो, तभी अच्छा होगा, तभी मोटिवेट हो सकता। इतने कम पैसे में कौन इतना मोटिवेट होगा, unless you know you are contributing.
हम्म। हम्म। तो ये स्क्रिप्ट का कहीं ना कहीं उनका पहला अट्रैक्शन वो था, and second the way you handle these people.
Attraction Probably मतलब फीडबैक तो ऐसे ही मिलता है। अब मैं बोलूँगी तो ऐसा लग रहा है मैं ही मैं कर रही हूँ।
हाँ और अ, अगर आप वैसे बात करें चैलेंजेस जो एक अ, जैसे आपने कहा कि आपकी एक स्क्रिप्ट मतलब how does this world works मतलब कैसे फ़िल्म मेकिंग यूजुअली कैसे वर्क करती है कि क्या आप स्क्रिप्ट देते हो और जहाँ पे शॉर्ट लिस्ट होता है तो वो डिसाइड करते हैं कि इसको डायरेक्ट कौन करेगा इसमें क्रू कौन रहेगा ये कैसे मतलब how does this world works क्योंकि अब तो आपको पता चल गया होगा।
अल्टीमेटली से होगा जिसके पास पैसा है।
अच्छा।
अगर आप नॉन डायरेक्टर हो तो आपका भी से होगा कि मुझे यही यही बंदा पसंद है।
हम्म।
डायरेक्टर के पास नॉर्मली वो अपना बताएँगे ये मेरे चॉइसेस हैं। प्रोड्यूसर बताएगा कि ठीक है ठीक है, मेरा एक बंदा है ये।
हम्म।
बट मैं ये सब आपको बोल रही हूँ कि मुझे जो लगता है ऐसा होगा। वो I am not work मैं किसी बाहर प्रोड्यूसर से काम नहीं किया, मैंने प्रोड्यूसर के साथ नहीं काम किया, अब करूँगी क्योंकि अभी मेरे पास एक बॉडी ऑफ वर्क है दिखाने के लिए कि ऐसा होगा, तो maybe I can answer this better next time.
हम्म। हम्म।
But otherwise जो नॉर्मल फिल्म मेकर्स हैं जो स्टार्ट स्टार्ट कर रहे हैं, अपनी स्क्रिप्ट को सबसे पहले उसको कॉपीराइट करवाइए, S W A Screen Writers Association of India.
hmm. अच्छा।
उसके बाद ही आप अपना स्क्रिप्ट मत दीजिए, आप अपनी स्क्रिप्ट का साइनॉप्सिस दीजिए एंड लॉग लाइन।
अच्छा।
अपने आप को एजुकेट कीजिए कि how to write a good log line, कैसे एक अच्छा साइनॉप्सिस लिखते हैं। मतलब सिर्फ उसको काट के छोटा नहीं करना होता है, उसको एंगेजिंग बनाना है।
हम्म।
डोंट
क्योंकि वो ही साइनॉप्सिस ही पढ़ा जाएगा आगे।
वही साइनॉप्सिस, क्योंकि आप ये सोच लो कि आप एलिवेटर पिच जो बोलते हैं कि जितने में आप नीचे तक पहुंच रहे हो फ्रॉम तीन मंजिल, उतने में आप अपनी स्टोरी को हुक कर सको।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
एंड कोई भी प्रोडक्शन हाउस होता है उनके पास बहुत सारे स्टोरीज होते हैं, कोई गारंटी नहीं है कि वो आपका अभी बनाएंगे, तो वेटिंग पीरियड बहुत ज़्यादा।
हम्म। हम्म।
If you don't want to do this तो आप स्क्रीन राइटिंग कॉन्टेस्ट में एंटर कीजिए। जितने भी स्क्रीन राइटर्स लैब होते हैं, N F D C film बाज़ार का जो स्क्रीन राइटर्स लैब होता है उसमें कीजिए। को प्रोडक्शन मार्केट अलग अलग कंट्रीज़ के हैं, हमारे कंट्री के, हमारे कंट्री छोड़िए, हमारे हर स्टेट के अलग अलग हैं, को प्रोडक्शन मार्केट में जाइए।
हम्म।
पर इन सब में पैसा बहुत लगता है, बहुत।
हम्म।
मैं क्या बोलूँ, अगर किसी को पाँच हज़ार रुपये भी बहुत ज़्यादा लग सकते हैं, क्योंकि वो कोई गारंटी नहीं कि एक कंपटीशन में हो जाएगा ना, आप बहुत सारे कंपटीशन करोगे वो पाँच हज़ार बहुत बहुत लॉन्ग वेटिंग पीरियड है।
और ये कई सालों तक चल सकता है।
उससे अच्छा है कि आप अपने आप को एजुकेट कराओ कि कैसे छोटे बजट में, नो बजट, आप एक मूवी बना सकते हो।
हम्म।
उसके बाद आपको उतना आपका पूरा लाइफ रुका नहीं होगा उस मूवी के पीछे।
हम्म। आपको लगता है कि जिस तरीके से मतलब मुझे जो दिख रहा है ट्रेंड डेमोक्रेटाइजेशन ऑफ कंटेंट और कंटेंट मेकर्स ऑल्सो कि पहले जो मोनोपोली होता था कुछ मीडिया हाउसेस का, जैसे मीडिया में मीडिया हाउसेस का था, उधर प्रोडक्शन हाउसेस था बॉलीवुड में या अदर फिल्म इंडस्ट्री ऑल्सो और अभी आप जैसे पिछले दस साल में जैसे टीवीएफ उभरा है और और भी लोगों के पास एक, जैसे आपने मूवी बनाई है, ठीक है, आपने रिस्क पे बनाया, आपने पैसा काफ़ी अपना खर्च किया, लेकिन कम से कम एक रास्ता तो निकला है जो पहले शायद वो पॉसिबल नहीं था बिकॉज ऑफ इंटरनेट, कि अब आपके पास एक माध्यम तो हो गया है मूवी दिखाने का, सिर्फ बनाना ही उद्देश्य नहीं है, दिखाना भी है।
प्रॉब्लम क्या है कि जो हम जैसे फिल्म मेकर्स हैं, हम लोग बहुत एंटी सोशल हैं।
हम्म।
हम अपनी किताबों में रहते हैं, अपने लिखित में रहते हैं। जब मोस्टली मोस्टली हमारा अ, हमारे पास कोई वो बडी चाहिए एक्चुअली जो बहुत ही सोशल हो, जिसका बहुत सारा फॉलोअर्स हो, ताकि जब आप जैसे आप हैं, अगर आपके चैनल पे मेरा मूवी अगर डाल दिया तो डिसेंट अमाउंट मैं एक्सपेक्ट कर सकती हूँ वापस आएगा।
सारों का ही ऐसा हाल है क्या? अच्छा। हम्म। अच्छा।
पर मैं अपने चैनल पे डालूँगी, I have seventy eight followers, उसमें मुझे क्या क्या I will not be allowed to monetize first of all.
हम्म। हम्म। हम्म।
तो डन। तो हमारा प्रॉब्लम सिर्फ ये नहीं है कि देर आर एवेन्यूज़, मतलब बहुत सारे एवेन्यूज़ है जहाँ पे आप कमा सकते हैं, बट कमाने का क्षमता उतना नहीं है।
हम्म।
यू आर आप फिर से फोर्स हो जाते हो अपने आप को उसी ओटीटी वाले उसमें वापस जाने के लिए, क्योंकि वहाँ हाँ दो साल, नो दो साल मैंने एक साल back to back I kept approaching kept approaching.
बट आपने ट्राई किया क्या कि ओटीटी पे ये एंड नोबडी
सबको फीडबैक ये था कि मूवी बहुत अच्छा है, बहुत प्रोडक्शन वैल्यू भी अच्छा है, मतलब इट्स अ गुड मूवी, हम ले सकते हैं, बट इसमें बिग स्टार नहीं है।
हाँ। बस।
तो उनको भी तो अपना पैसा वापस बनाना है।
बट उनको क्या खर्चा आता है, मैं समझ समझा नहीं, मतलब जैसे उनको अपने प्लेटफॉर्म पे ये मूवी डालने में क्या खर्चा है?
ख उसमें नहीं है।
हाँ।
They are paying you to put the money up front.
but अगर अगर आपको तीस लाख मतलब सात सत्तर लाख में बनी, अगर आपको तीस लाख पैंतीस लाख भी देंगे वो, तो आप तो खुशी खुशी ले लोगे ना।
हाँ, मैं मैं खुशी खुशी ले
बट उनको क्या नुकसान है तीस लाख तो वो तो मतलब
नहीं, तीस लाख नहीं, अगर किसी को पता नहीं है कौन है इस फिल्म में, तो कौन देखेगा?
हम्म।
उनको अपने व्यूज़ पे मिलता है ना।
बट दे डोंट ट्रस्ट की वर्ड ऑफ माउथ होगा कुछ।
गैम्बल है ना, हर जब जब वो इतने बड़े लेवल पे खेल रहे हैं तो वो गारंटीड।
हम्म। I am just थिंकिंग कि तीस पैंतीस लाख तो एक बंदे की सैलरी देते होंगे वो लोग, उस उस सेंस में सोच रहा हूँ मैं।
अभी जो लास्ट जो लास्ट अमेज़ॉन के जो हेड आए हुए थे एनएफडीसी फिल्म बाज़ार में, उन्होंने जो बताया था कि बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हो रहा है इंडिया में with original, with their own series, तो उनका सारा पैसा उसमें जा रहा है, बचता कुछ भी नहीं है फॉर पीपल लाइक अस।
हम्म। हम्म।
अब मैं अकेली नहीं हूँ ना, मेरे जैसे हज़ार लोग हैं जो last year only more than three thousand people would have made films.
अच्छा। हम्म।
हम कहाँ जाएंगे?
But not at this level, right?
But वो, वो, वो है, दैट इज़ अ प्रॉब्लम कि उसमें उनमें विजन नहीं है, but that is, that is expected.
Hmm.
एक टाइम पे जब मैं मूवी बना रही थी, तब जब आइडिया आया था, तब they were expecting accepting different kind of films, मतलब अलग, नॉट जस्ट स्टार बेस्ड, अच्छी गुड कंटेंट ले रहे थे, but the whole scenario has changed.
अच्छा। हाँ, वही मैं कह रहा हूँ, वही तीन साल पहले। Hmm.
And जब लास्ट ईयर बहुत ही मेरे लिए डिफ़िकल्ट था in terms of mental health, because मेरे हाथ में कुछ नहीं था, मैं बस वेट कर रही थी कि कोई कुछ बोले। हर जगह मैंने ट्राई किया, मेरे से जितना हो पाया मैंने किया, एजेंट बोलो, डिस्ट्रीब्यूटर बोलो, डायरेक्ट ओटीटी से बात करना, हर जगह मैं गई।
हम्म।
पर जब तक किसी और के हाथ में था ये, तब तक मैं कोसती थी अपने आप को कि मैंने क्यों ऐसा किया, क्या किसने, किस कीड़े ने मुझे काट के बोला कि मूवी बना, why did I have that that confidence कि उस टाइम पे वो मेरे लिए टास्क था जब तक मैं कर रही थी।
हम्म।
जब बन गया उसके बाद अनसर्टेनिटी शुरू हुआ, एंड हर रोज़ आपको अपने आप को उठाना पड़ता है।
हम्म।
अब एक, and being a mother you don't have the luxury to be sad और to drown in depression. You you are a high functioning depressed person, <laughs> बहुत ही हाई फंक्शनिंग हूँ, but that doesn't mean your child is having a very good quality of life.
हाँ।
So you have to keep on working on yourself, for your mental health, for your family, for this. But जब I met uh, Smita and um, Anand at Film Bazaar, open theatre के जो लोग हैं, उनसे बात करके मुझे लगा कि I can also work for my film.
हम्म। हम्म।
ये मुझे प्लेटफॉर्म दे रहे हैं, मैं भी लोगों से बात करूँगी, मैं रीच आउट करूँगी कि आके प्लीज़ मेरा मूवी देखो।
हम्म।
तो मेरा एक मेजर मकसद है कि लोग Kazi बहुत लोगों तक पहुँचे ताकि मैं और मूवीज़ बना सकूँ।
हम्म। तो आपका अब विजन क्या है उस सेंस में कि आप किस तरीके का, जब आप सोच रहे हो कि मुझे ये मूवी बनाना है, इसमें कहीं ना कहीं पर्सनल टच था,
बहुत।
which is not easy, but कुछ रिलेटिव आप अपने आप से सोच पा रहे हो, but when you are thinking something that has nothing to do with your world, जब उस टाइप का आप स्टोरी लिख रहे हो तो
इफ़ अगर मैं किसी और के लिए लिखूंगी वो it will be financial, then it will be like that, जहाँ पे पर्सनल नहीं होगा।
हाँ। नहीं, बट अभी आपके पास भी तो कई स्टोरीज होंगी ना जिनको आपको डेवलप करना है।
हाँ, तो हर एक्चुअली आपके लाइफ में कोई एक स्टोरी लाइन थोड़ी ना है।
हम्म।
अगर आप स्कूल जा रहे हैं तो आपका लाइफ सिर्फ वो स्कूल जाना और आना नहीं है। You could be having a friend, वो एक अलग स्टोरी लाइन है।
hmm.
आपका एक हादसा हो सकता है फैमिली में, वो अलग स्टोरी लाइन है। कुछ अच्छा हुआ वो स्टोरी लाइन, हार्ट ब्रेक हुआ, जब किसी का हार्ट ब्रेक होता है तो सिर्फ हार्ट ब्रेक थोड़ी ना स्टोरी होती है, उसके he is living a full life.
या
तो कितने स्टोरीज एक इंसान के लाइफ से मिल सकते
And how do you develop the story? Like आपको एक स्ट्रैंड मिल गया कि ये एक धागा है, अब इससे पूरा सब कुछ बनाना है तो
तो मैं अब क्वेश्चन करती हूँ अपने कैरेक्टर्स लाइक अभी जो मेरे दिमाग में जो स्टोरीज है, अभी भी मेरे कैरेक्टर्स आपस में सिर्फ बात ही कर रहे हैं।
हम्म
मुझे समझ में नहीं आ रहा है ऐसा क्यों किया।
हम्म
जैसे Kazi में जो लास्ट तक मुझे नहीं समझ में आता ऐसा क्यों हुआ था। मैं Kazi को क्या प्रॉब्लम है मुझे ये भी नहीं पता था। मैं आई न्यू द स्टोरी जो दिमाग में डेवलप होता।
हम्म
Also it's very arrogant to think कि it's my story, it's coming from the universe. मेरे को ऐसा लगता है कि you are just tapping into something and getting the stories. It's all, I don't know, कैसा लगेगा पागल सा चीज़, बट अपने आप को इतना क्रेडिट नहीं देना चाहती हूँ बिकॉज कहीं और से आया है मुझे। मैं बस उसको I am letting them talk the characters, I am letting them explore ऐसा क्यों हुआ।
hmm
Kazi का I literally sat with with वो D P M, that is the book for mental health जो डिसऑर्डर्स होती हैं। So I made columns with A P D, which is anti social personality disorder, D I D, dissociative identity disorder, schizophrenia, and लोग देख लेंगे, पता चल जाएगा क्या द लास्ट वन जो एक्चुअली उसको है।
हम्म।
सब में मैं पॉइंट करती कि कोमॉर्बिडिटीज़ क्या है, मतलब though I am not that time I was not a psychologist, now I am doing, अभी मास्टर्स कर रही हूँ मैं उसमें, हाँ <laughs> just enrolled.
<laughs> अच्छा, why?
I want to know more characters कैसे बनेंगे।
About psychology,
हाँ
human psychology, you want to understand.
यस, तभी तो, तभी तो इंटरेस्टिंग कैरेक्टर्स बनेंगे।
Oh,
I can't rely, like you said, I can't rely on only my stories for too long.
yeah, yeah, that's what I meant, yeah.
End of the day I have to answer every why for every character. जब तक वो नहीं होता तब तक मेरा स्टोरी नहीं पता।
And और आप देखते हो कि हर एक कैरेक्टर जो मेन कैरेक्टर है आप उसका तो सोच रहे हो, लेकिन पीओवी जो है, पॉइंट ऑफ व्यू जो दूसरे कैरेक्टर्स का है, वो भी कहीं ना कहीं
अच्छा, I want to ask you, who is the main character of Kazi?
वही तो मतलब वो है ना कि <laughs> स्टोरी की कहीं ना कहीं जो जो वहम है ना स्टोरी में, वो है main character rather than the persons involved.
मैं आपको पूछना चाहती हूँ, आपको क्या लगा? Kazi में Kazi is the longest running character in the film,
Yes, but is not main character.
but you don't know his feelings. You know the feeling of that girl in that room जो वेट कर रही है किसी लड़के की।
Yeah, but that is not, <laughs> but वो भी किसी की इमेजिनेशन है।
हाँ, इमेजिनेशन फिर भी आ, आपको रोमा का फीलिंग्स पता है, आपको Kazi के फादर इन लॉ का, फादर का फीलिंग्स पता है, रोमा और फादर का रिलेशनशिप भी एक्सप्लोर हुआ है, द बेंजी का जैसे फीलिंग्स है।
हम्म
आपको Kazi के अलावा you know everybody's life.
हम्म हम्म
This is a way of me telling the world कि don't take yourself so seriously.
हम्म
मतलब हर चीज़ आपके अराउंड रिवॉल्व नहीं होता, बाकी लोगों का भी है।
हम्म
तो ये एक तरीका था मेरा, my philosophical take on it, कि Not everything is important.
Hmm.
मतलब sometime nothing matters also
And everybody is a kind of hero in their own life stories.
in in their own.
So आपने जिस तरीके से करेक्टराइजेशन किया है इन सभी का, जो करेक्टर आर्क बनाया है, उसमें मतलब जितना टाइम ने अलाउ किया उतना आपने एक्सप्लोर करने की कोशिश की है, so that everybody is a part of this thing.
Hmm. Yes. Anya is least developed for two reasons.
Hmm.
One, because मेरी जो एक्ट्रेस थी वो फर्स्ट डे ऑफ शूट के बाद बोली कि मैं नहीं करूँगी, तो मुझे अलग से लाना पड़ा वो, तो we couldn't explore.
अच्छा। हाँ।
But also because Kazi को लगता है कि ये उसके पीछे पड़ी है, तो रोमा को नहीं लगता ये।
हम्म।
<laughs> Roma doesn't think this.
हाँ। हाँ।
So that is why I didn't give that character that much importance, because she was not mad. She didn't matter only in his life.
या बट वो एक थोड़ा सा लूज एंड लगा मुझे कि अगर उसको, हाँ आपने कहा कि वो एक रीज़न उसका ये था कि वो छोड़ के चले गए, बट अगर वो भी कहीं से एक्सप्लोर होता कि भाई तुम क्यों सीरियसली ले रहे हो अपने आप को इतना।
Hmm. <laughs> मैं, मैं ला, एग्जैक्टली Kazi बहुत ही नार्सिसिस्टिक आदमी है, बहुत ज़्यादा, कि वो अपने सोच में भी सोच रहा है।
हाँ। उस, उसी की वजह से दुनिया चल रही है और जो वो सोचता है वही हो रहा है।
एग्जैक्टली, एग्जैक्टली।
हम्म। तो ये एक, अ, जो करेक्टर आर्क जो आपने कहा कि वो कहीं ना कहीं हर एक मूवी में हम देख सकते हैं, जो आप डायरेक्ट करेंगे कि आप जितना ज़्यादा हो सकेगा सभी कैरेक्टर्स को वो लाइफ देने की कोशिश करोगे।
I will, मैं, मैं ट्राई करूँगी कि थोड़ा और better character, but I like movies like, it's a very common story, बहुत कॉमन है, वो लोग दो गैंग वाले अफीम के लैंड को लेके फाइट करते हैं, but each and every character is इतना सुंदर तरीके से उन्होंने किया है।
हाँ। हाँ, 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 हाँ। हम्म।
कौन सा गैंग है अभी वो, जैसे वो वेट करता है वन मिनट के पहले फ़ोन काटने का, गंजन
गन्स एंड गुलाब्स, अरे that is really good.
मेरे को वैसे if you, if you, हाँ, if you see the story line it is very common, मतलब warring factors and then the underdog becomes, जो आपका, मैं हर चीज़ बोल रही हूँ, मारियो पुजो का जो स्टोरी था, Godfather, the, the son becomes the main thing, but then उसमें the, the twist that they give with the characters, not the story line.
Dulquer Salmaan ना, या is very good. Hmm. Hmm. Godfather. Hmm. Main villain या। hmm, Hmm.
Beautifully they've made the character. That is what I want to develop in my next. Stronger characters.
जब आपको लगता है कि ये कैरेक्टर है जो मतलब मेन है, जो थोड़ा सा बेटर हो सकता है, लेकिन then he disappoints you और then he does something out of ordinary, तो वो एक interest.
<laughs> Yes. Yes, yes. I want to explore more characters also. उसके लिए मुझे थोड़ा लॉन्गर फॉर्मेट करना पड़ेगा, broken into like a mini, mini series type.
हम्म। अच्छा, तो Mini series का भी आप सोच रहे हो उस डायरेक्शन में?
सोच रही हूँ because that would be easier economically.
अच्छा, ऐसा है क्या?
हाँ, so that I can self release it and earn some money.
हम्म।
वो सोच है ऐसा। अब who knows in two Time anything can change.
but अगर लेंथ बड़ा है तो ऐसा नहीं कि खर्चा भी ज़्यादा होगा उस समय?
I will I will again ensure कि मेरा बजट कितना है।
कोई स्टार को कोशिश करोगे <laughs> अगली बार की हायर करें?
देखते हूँ मैं I reach out to the stars with my body of work कि अगर आप सस्ते में करोगे तो।
फ़ीस नहीं ज़्यादा मिलेगी क्योंकि अनलेस you are assured.
मैं बोलो मैं ये भी बोलूँगी कि आपको उतना स्क्रीन टाइम भी नहीं मिलेगा। <laughs> ऐसा नहीं है।
हाँ।
मतलब दे हैव chock a block.
बट कुछ कैरेक्टर्स कुछ एक्ट, कुछ एक्टर्स होते हैं ना जो they don't hold the screen space.
Gulshan Devaiah Gulshan Devaiah somebody I want to work with next, and also Jaideep Ahlawat.
अच्छा।
Then I want to work with Shefali Shah. I want to work with um, Rasika Dugal.
oh!
So
आपने देखा वो three of us movie?
I just uh, stopped it at 20 minutes. मैं अभी
अच्छा <laughs> अभी देख रहे थे। तो I have heard great things about it.
yes, uh, that in those 20 minutes whatever I watch, मेरे को that breathing space where the character is the story मेरे को बहुत अच्छा
हम्म।
जो वो लोग मेंशन करे पर बोल नहीं रहे आई लव दैट मुझे uh, मैं किसी दिन एक सिंपल स्टोरी लिखना चाहती हूँ।
हम्म।
मुझे सिंप्लिसिटी बहुत पसंद है पर मैं लिख नहीं पाती हूँ।
अच्छा इसमें क्योंकि हाँ मतलब अगर इसका
It is very difficult to be simple. It's not easy.
या but more difficult is to act simple.
Act simply अब depend करता है।
To execute that simple story, story writing of all these things मतलब स्टोरी राइटिंग एक सिंपल स्टोरी राइटिंग लिखना शायद आसान होगा कंपेयर टू कि उसको एग्जीक्यूट करना।
सिंपल स्टोरी भी लिखना मेरे लिए बहुत मुश्किल है पर्सनली मतलब सब
हम्म। बट डू यू थिंक कि अगर सिंपल स्टोरी लिखा तो उसको एग्जीक्यूट अच्छे से कर सकते हो?
यस यस मैं मैं माय थॉट प्रोसेस में मैं स्टक हो जाती हूँ कि मैं हर चीज़ को इतना कॉम्प्लिकेट आस्क माय हस्बैंड हर चीज़ को कॉम्प्लिकेट कर देती
अच्छा, तो वहाँ पे फंसे हुए हो क्या? तो उनकी हेल्प लो ना आप थोड़ा कि भाई आप थोड़ा बताओ कि कैसे लिखना है क्योंकि वो सिंपल लिखेंगे।
अरे वो हर रोज़ बैठ के मेरी कहानी सुन he is my first the first person who listens to all my stories.
हम्म।
मेरी नॉवल भी जो है सबसे पहले मैंने उनको ही सुना।
हम्म।
He and then my mom. तो
तो साइकोलॉजी के बारे में बताइए थोड़ा कि किस तरीके से क्या इंसाइट मतलब आपको मिला है कि अभी आप मास्टर्स कर रहे हो है ना? तो
<laughs> I don't like.
मतलब कुछ तो कुछ क्या है मतलब आपको इंसाइट मिला कि हाँ this will be useful to me in film making.
Okay. In filmmaking, I found the subject uh, personality in year one of IGNOU very very interesting because uh, personality traits के जो हैं कुछ टेस्ट हैं, आप बस वो फॉर्मेट ले लो और उसमें आप अपने कैरेक्टर्स के लिए डाल दो चीज़ें, तो उससे आपको बहुत अच्छा मिल मतलब you will be able to see your character more clearly while you are writing.
अच्छा। हम्म। अच्छा। अच्छा।
This is very good in terms of novel, जहाँ पे आपको उसको फिजिकली बाहर नहीं निकालना है।
हम्म।
पर स्क्रिप्ट में अगर आप बहुत ज़्यादा प्यार करने लग जाओगे to the character on paper, you will not be open जो आपके साथ एक्टर हैं उनको इम्बाइब करने में आपको थोड़ा दिक्कत हो सकता है कि नहीं I want कि तुम ऐसे ही खांसो, तुम ऐसे ही अपने नाक को खुजलाओ। नहीं, थोड़ा सा ओपन होना पड़ता है कोलैबोरेशन में।
अच्छा। मतलब अ, उसमें इतना भी नहीं घुसना है कि स्टीरियोटाइप हो जाए वो।
I I don't believe in over directing at all.
Hmm.
Just just as how मुझे लगता है कि जो टेक्निकल personnel हैं, जो मेरे क्रू हैं, उनको अपना काम पता है, एक्टर को भी अपना काम पता है। मैं वो कुछ तो अपना वो फ्लेवर लाएंगे कैरेक्टर के कैरेक्टर को।
हम्म।
मुझे बस उनको समझाना है कि मुझे क्या देखना है इस कैरेक्टर में।
हम्म।
How they do it is up to them. Every little thing I I don't feel like I need to, unless it's grossly wrong.
hmm.
मतलब it's a sad scene and somebody is laughing, तो I will have,
नहीं, वो तो कुछ ज़्यादा ही हो गया।
but that doesn't happen when you hire uh, professional actors.
हम्म। तो ये जो जिस तरीके से आपने ये पूरी मूवी को शूट किया, जहाँ पे सेटिंग इस मूवी की है, उसका उद्देश्य क्या था कि आपने जहाँ पे इसको शूट किया है, दार्जिलिंग में शूट हुआ है शायद या?
नहीं, ये शूट हुआ है बागडोगरा के आउटस्कर्ट्स में, गंगाराम टी एस्टेट करके।
अच्छा। अच्छा।
पूरा टी एस्टेट एंड then उसके बाजू में ये कैफ़े है। उनके उस कैफ़े ऑनर के घर में, मनोज दा के घर में हमने शूटिंग किया, जहाँ पे हमें कोई और घर नहीं मिल रहा था।
हम्म।
तो द रीज़न हमने उधर किया क्योंकि मेरी लास्ट पोस्टिंग बागडोगरा थी और बेबी था एंड I वांटेड कि आसपास में विद इन टेन किलोमीटर रेडियस सब कुछ हो जाए।
अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
अगर उससे ज़्यादा होगा तो फिर मेरा खर्चा भी बढ़ेगा, मैं अपने बच्चे से ज़्यादा टाइम तक दूर रहूँगी।
हम्म।
At least I can drop in any time, meet my child, come back. तो as a mother I took all these decisions and as a business person की खर्च कम रखना, खर्चा कम रखना।
हम्म। हम्म। तो अभी नेक्स्ट जो भी प्रोजेक्ट है अ, उसके लिए बहुत बहुत बधाइयाँ आपको और लॉट ऑफ गुड लक।
Thank you so much.
आप ऐसे ही अच्छी मूवीज़ बनाते रहें और होपफुली मेन स्ट्रीम थोड़ा हो और अच्छे एक्टर्स, जो पॉपुलर एक्टर्स हैं, अच्छे एक्टर्स तो आपने लिए ही हैं, अ, वो भी आपके पास आए और आपका बजट जो है लाखों से करोड़ों में पहुंचे <laughs> उसकी एक कामना है, क्योंकि हमेशा ऐसा ना हो कि आपको इतना, क्योंकि दैट इज़ अनदर हेडेक जो आपका क्रिएटिव स्पेस है वो आपका उसमें जा रहा है।
I want, मेरे को, मैं ऐसे स्पेस में पहुंचना चाहती हूँ जो हम सब फिल्म मेकर्स का एक ही क्रिब है कि हम फिल्म मेकर कम, हम हम वो बिजनेस साइड में ज़्यादा चले जाते हैं।
हम्म। हम्म।
क्योंकि फिल्म मेकिंग में आप सिर्फ तब तक रहते हो जब तक आपका लास्ट लॉक नहीं करते हो आप पिक्चर को, उसके बाद आप वही बन जाते हो, बिजनेस वाला, अपना अकाउंटिंग करते हो, ये करते हो, पेपर वर्क देखते हो और हर किसी के दरवाजे पे नॉक करके बात करना, तो आर्ट आर्ट नहीं रह जाता
हम्म। हम्म। ये सब ये बहुत बड़ा इशू है।
है। It is an issue but it is understandable.
हम्म।
अब see, if your child is born, you will have to give the best possible chance to your child.
Hmm.
Don't think कि God will come and give clothes.
हम्म, ये तो
आपको मेहनत करना पड़ेगा अपने लिए। ये एक प्रॉब्लम है, तो देखेंगे।
Apart from uh, psychology and these aspects of like camera, कैसे angles, you are you know self teaching yourself all these things. तो इसके अलावा आप क्या मतलब कुछ आप देखते हैं कि डायरेक्टर्स जो हैं, जो बड़े बड़े डायरेक्टर्स हैं दुनिया में, past as well as present ones, क्या मतलब आप कोशिश करते हैं कि उनके काम देखें और किस तरीके से उनके सी- सीखने की कोशिश?
यस, अभी तक my influences were Hitchcock. We share the same birthday. That was my obsession with him when since I was 10 years old.
अच्छा।
तब से मेरा ऑब्सेशन था उनसे।
हाँ। हाँ।
Hitchcock and then Nolan. Nolan is my next. I like his way of storytelling.
हम्म।
और मुझे इंटरस्टेलर का म्यूज़िक, लाइक हांस जिमर का वर्क बहुत पसंद है। These kind of things have influenced my style of film making.
hmm.
I can't call it style because I don't know what is my style yet.
hmm. हम्म।
एक दो तीन फिल्म के बाद आपको शायद पता चलेगा कि ये मैं ऐसा ये करती हूँ, बिकॉज फर्स्ट वाला फिल्म बहुत ही ज़्यादा कोलैबोरेटिव था।
हम्म।
तो नेक्स्ट में I have a louder voice that you can hear. Hopefully it doesn't drown out other people, but ये I forgot the question.
नहीं, जो डायरेक्टर्स जिनके काम आप देख रहे हो।
हाँ, तो ये अभी now that I have more time to focus, I am going to go back to the classics. मुझे uh, मेरे ही बंगाली जो फिल्म मेकर्स हैं, I'm going to forget everybody's name. Uh, Ghatak the and um, uh, Ritwik Ghatak and um, Satyajit Ray. I want to uh, see their filmmaking mainly because of the characters and how in smaller budgets they've managed the smaller thing.
हाँ।
And uh, I want to make a film with very less dialogue. Dialogue मेरा, मैं रियल लाइफ में भी इतना बोल नहीं पाती हूँ और मैं बोलती हूँ तो लड़ाई हो जाती है। <laughs> तो मैं चाहती हूँ कि मैं ऐसे मूवी बनाऊँ जिसमें बहुत ही कम डायलॉग हो, maybe 1 2 3 मैक्स। तो वही म्यूज़िक, म्यूज़िक मेरा रहेगा।
साइलेंट मूवी टाइप्स। हम्म।
आँखों ही आँखों में हम कितना बता देते हैं। मैं चाहती हूँ कि वो कैरेक्टर भी ऐसे ही आपके साथ कम्युनिकेट करे, उसका जो भी उसके साथ हो रहा है।
हम्म।
तो उसके लिए मुझे थोड़ा ये, and also Japanese film makers, Kurosawa, आई अभी जो लोग फ़िल्म स्कूल में ये सब सीख के आते हैं वो मैं अभी अपने आप को सिखाऊंगी।
कुछ एस्पेक्ट है कोई ऐसा जो आपने सोचा हो कि इस डायरेक्टर का ये एस्पेक्ट मेरे को बहुत अच्छा लगा स्टोरी टेलिंग का, मे बी नेक्स्ट प्रोजेक्ट में मैं इसको इनकॉर्पोरेट करूँगी?
अ, अभी तक तो मैंने ऐसा नहीं सोचा है, पर मुझे मोर देन डायरेक्टर्स मेरे को राइटर्स का, जो फिल्म मेकर जिस भी फिल्म का जो भी राइटर होता है, स्क्रिप्ट राइटर, मुझे उनसे बहुत ज़्यादा जेलेसी होती है कि मैंने ऐसे क्यों, मैं ऐसे क्यों नहीं लिख पाती हूँ।
हम्म। स्क्रिप्ट राइटर्स, अच्छा। हम्म।
मतलब the moment I am jealous किसी के काम को लेके मुझे लगता है कि मुझे ऐसा ही करना है, I want to imbibe that.
But इसमें रोल कितना होता है, जैसे स्क्रीन प्ले जो राइटर्स हैं और जो,
आपका मूवी तो पहले स्क्रिप्ट पे ही बनता है ना।
हाँ बट मतलब उसमें विजुअलाइज करने का, डायरेक्शन देने का, मतलब सबसे ज़्यादा बड़ा रोल किसका है, स्क्रीन प्ले राइटर का या डायरेक्टर विजुअलाइज करते हैं कि नहीं इसको तुमने इस तरीके से किया है, but who has the better authority, मतलब उस सेंस में?
अब it is director to director, but मुझे ऐसा लगता है कि अगर कोई डायरेक्टर किसी का स्क्रिप्ट ले रहा है then he modifies it to his vision.
अच्छा। हम्म।
वो क्या, अनलेस जो स्क्रिप्ट राइटर है वो खुद करता है। मैं अपने स्क्रिप्ट्स को करना चाहती हूँ, इसलिए मैं ऐसा सोचती हूँ।
हम्म।
सीरियस मैन आपने देखा होगा, नवाजुद्दीन सिद्दीकी, I love that script, क्योंकि मैंने ऐसे लोग देखा है मतलब रियल लाइफ में जो मतलब कुछ भी बोलते हैं और दुनिया उसको इतना इंटेलिजेंट मानते हैं।
हम्म हम्म हम्म। <laughs> वो बोलने का तरीका इस तरीके से होता है।
हाँ, और you फूल, फूल बोल दिया तो लोग अरे he knows everything है।
हाँ। हाँ।
<laughs> मेरे साथ काम किए हुए ऐसे लोग हैं तो मुझे लगता था कि बाकी दुनिया को दिख क्यों नहीं रहा कि ये बेवकूफ़ है, इसको कुछ नहीं आता।
हाँ हाँ।
तो जब उन्होंने, मैंने वो सीरियस मैन में beautifully they have explored through the child from a young boy's perspective.
hmm.
मुझे मुझे बहुत जलन हुआ था उनके राइटर को लेके। And obviously Raman Raghav two point <laughs> I love these.
Oh that was crazy movie.
I love that girl in the yellow boots. मुझे अनुराग कश्यप के जो स्टार्टिंग जो फिल्मोग्राफी था, I love most of his
But उसमें मतलब if you look at all these movies that you have talked about, not all but most में क्या है कि वॉयलेंस बहुत निखर के आता है,
violence. वो मेरा पर्सनल चॉइस है कि मैं violence,
बट आपने तो वॉयलेंस दिखाया ही नहीं Kazi में तो बिल्कुल ही नहीं है।
that's my पर्सनल चॉइस.
हम्म।
हर क्रिएटर का एक पर्सनल चॉइस। मेरे मूवी में आपको स्मोकिंग नहीं दिखा क्योंकि वो मेरा पर्सनल चॉइस है, क्योंकि I don't want to show that to the world, want to show a better.
हम्म।
In my movie I am not showing just the दुख of a person, the better version also I am showing. कि अगर रोमा के दिल में दुख है कि उसका हस्बैंड उसके पास नहीं आ रहा, तो she also has the support of her father in law जो बोल रहा है कि बेटा तुम्हें क्या प्रॉब्लम है मुझे बताओ।
हम्म।
कोई सुनने के लिए राजी है। एंड वो आप इमेजिन नहीं कर सकते कि किसी के फादर इन लॉ आके पूछेंगे कि चलो मैं तुम्हें कॉफ़ी पिलाता हूँ, tell me what is the problem. I wanted to show this, ऐसे भी हो सकता because असली में मेरे फादर इन लॉ इतने, मतलब उनके सामने मुझे कभी घूंघट नहीं करना पड़ा, उनको गर्व है कि मैं फ़ौजी हूँ।
हम्म।
मेरे फादर इन लॉ भी फ़ौजी हैं।
अच्छा।
तो एक प्राइड से वो बोलते कि मेरी बहू बुआरी।
हम्म हाँ that is the term used in the movie also. अच्छा वहाँ पे ऐसे बुहारी बोलते हैं अच्छा।
बुआरी बुआरी। तो that is the version I wanted.
हम्म। और इंडिया में जो आपने कोई ऐसे स्टार्स तो नहीं कहूँगा एक्टर्स जिनके साथ आप चाहते हैं कि उनके थ्रू किसी कैरेक्टर्स को एक्सप्लोर जो आपके माइंड में हो कि हाँ।
Yes अभी गुलशन देवैया मेरे दिमाग में काफ़ी अटके हुए हैं।
हाँ।
और मेरा जो नॉवल है बटरफ्लाई इन अ बाइंड अगर वो बनेगा तो I have a lot of actors in my head जिसमें हिबा शाह भी है जिसमें शेफाली आनंद है but the rest all I need to know that they will come on board.
अच्छा। अच्छा।
But ये ये थोड़ा बड़ा प्रोजेक्ट होगा बड़ा बजट होगा मुझे नहीं पता whether I will be kept on budget तो उसके बारे में सोच के भी कोई फ़ायदा नहीं
हम्म।
है। Depends who buys the rights adaptation rights.
और जो मूवी धर्मा के पास है वो अभी उसका कोई स्टेटस?
उसका अभी तक कुछ आया नहीं दिस इसको इस बात को लेके तीन साल हो गया कुछ हुआ नहीं।
हम्म,
और वैसा मूवी मैं it's it's a female action film तो वो शायद मैं नहीं बना पाऊँगी मतलब मेरा वैसा माइंडसेट नहीं है।
अच्छा।
तो
बट आपको लगता है कि कभी कभी जैसे बना दिया आपने जैसे वो भेज दिया एंट्री तो अभी तीन साल बाद लग रहा है अरे यार उसमें कुछ इस तरीके से चेंज करते या you लाइक हाँ?
यस यस इनफैक्ट मेरा मेरे जो हर राइटिंग वाला है if I see it after a year और सिक्स मंथ्स ऑल्सो मुझे ऐसा लगता है और चेंज कर दो और चेंज कर दो। बट एक टाइम पे आपको अपने आप को स्टॉप करना चाहिए।
हम्म।
There is no point in wasting time आपने एक फ्रेमवर्क बना दिया if I am going to make it फिर मैं उसको दोबारा उसको करूँगी।
हम्म।
आई इम्प्रूव इट और कट इट वट एवर. तो और अकेले में करने की फ़ायदा करने का फ़ायदा नहीं है। अगर कोई और बनाने जा रहा है तो मैं क्यों उसमें और अचार डालूँ?
हम्म।
Let him let them decide क्या करना है।
हम्म। नहीं वंडरफुल कॉन्वर्सेशन और uh, आप ऐसे ही अच्छी मूवीज़ बनाते रहें और हमको भी अच्छी मूवीज़ देखने को मिले और आप मेन स्ट्रीम में ऐसी मूवीज़ बनाएँ बिग स्टार्स बिग बजट तो बहुत अच्छा रहेगा और अ, आपको बहुत बहुत बधाइयाँ Kazi के लिए एंड आगे भी सफल हों।
Thank you thank thank you so much thank you thank you so much. और आप भी इतने अच्छे होस्ट हैं मतलब आपने इतने जो मैं सोचती कि कोई मुझसे कुछ कोई पूछ क्यों नहीं रहा <laughs> आपने वो सब क्वेश्चंस पूछा इसलिए मैं बहुत दिल से आभारी हूँ।
नहीं आई रिस्पेक्ट अ लॉट कि आपने जिस तरीके से ये ट्रांजिशन किया है इट्स ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल जो आपने करके दिखाया है and in all three categories मतलब direction acting screen write screen play writing मतलब कैसे कर लिया मुझे तो अभी uh, पता नहीं चल रहा है कि आपने how did you do it it's wonderful.
एक एक बोलते हैं ना to be a good mother you need to have a lot of support.
Hmm.
To be a very good mother मतलब जितना हस्बैंड का सपोर्ट रहेगा फैमिली का सपोर्ट उतने अच्छे मम्मी आप बन सकते same way to be a better maybe film maker maybe it's not world class the way people expect पर मेरे मेरे नज़रों में मैंने बहुत अच्छा काम किया इतने में, क्योंकि मेरे फैमिली का पूरा सपोर्ट था।
Very good.
My husband my parents उन्होंने ये लास्ट टू इयर्स में उनको भी तो लोग पूछते थे, क्या हुआ तुम्हारे बेटे का फौज तो छोड़े उसने कुछ किया नहीं कभी, यहाँ कहाँ है कहाँ है कहाँ है, कहाँ they never put they also gave me some money कभी मेरे को परेशान नहीं किया, कभी मुझे नीचा नहीं दिखाया, कभी मुझे ऐसे फील नहीं कराया कि तुमने क्या कर दिया।
Hmm. Yeah. Hmm.
एंड I am lucky कितने लोग ऐसे हैं जो बोल सकते हैं कि उनको ऐसा फैमिली सपोर्ट है।
True true. नहीं this is wonderful gift actually और uh, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा। होपफुली हम अगली मूवी आएगी तब बात करेंगे और uh, मिलते रहेंगे।
Yes
बहुत बहुत धन्यवाद ma'am. Thank you for your service also and your venture into film making.
thank you so much thank you
Congratulations and best of luck. Thank you.
thank you.